Hello everyone and I welcome you all to another informative session of Edicator. मेरा नाम है प्रखर शर्मा और इस चैनल में हम डिस्कस करेंगे भारत को इफेक्ट करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को। तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन से। Recently prime minister narendra modi ने one nation one police के आइडिया को एक बार फिर न्यूज़ में लेकर आए हैं। स्टेट होम मिनिस्ट्री के चिंतन शिविर को एड्रेस करते हुए उन्होंने कहा कि ये सिर्फ एक सुझाव है और ये फैसले को वो किसी पर भी राज्य पर थोपना नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि पुलिस की identity across states can be similar, जिससे कि लॉज को ज़्यादा सही ढंग से इम्प्लीमेंट किया जा सके। आपको बता दें कि फ़िलहाल पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है, यानी पुलिस पर कंट्रोल और उस पे जो रिगार्डिंग जो लॉज हैं वो भारत के राज्य डिसाइड कर सकते हैं, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये कदम क्यों? इस बात को समझने के लिए हमें बीते हुए कुछ दिनों में सरकार के उठाए गए कुछ कदमों को एनालाइज करना पड़ेगा। 2 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया। इसी दौरान उन्होंने इंडियन नेवी का नया एनसाइन को भी अनवेल किया। ये एनसाइन कंसिस्ट करता था इंडियन नेशनल फ्लैग और सील, जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज के ऑक्टागोनल रॉयल सील से इंस्पायर्ड है। आपको बता दें कि इससे पहले नेवी का फ्लैग कंसिस्ट करता था सेंट जॉर्ज क्रॉस को, जो कि एक कॉलोनियल टाइम का डिज़ाइन था। इससे पहले सरकार ने राष्ट्रपति भवन और इंडिया गेट को कनेक्ट करने वाले किंग्सवे रोड यानी राजपथ का नाम भी बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया। Message was loud and clear, हर वो चीज़ जो भारत के कॉलोनियल पास्ट से जुड़ी है उनके निशान को मिटाकर भारत के इतिहास को ग्लोरीफाई करना। एजुकेशन सिस्टम में चेंजेस और करिकुलम में इंडियन पर्सपेक्टिव को बढ़ावा देने की भी कोशिश करी गई है ताकि आने वाली जनरेशन भारत के इतिहास पर गौरव करे और एक सेंस ऑफ नेशनलिज्म को बढ़ावा दिया जा सके। लेकिन सवाल उठता है कि क्या ये फिलॉसफी भारत के इंस्टीट्यूशंस पर भी लागू होती है या नहीं। इसी मुद्दे को मद्देनज़र रखते हुए चिंतन शिविर में इस मुद्दे को उठाया गया है, क्योंकि इंडियन स्टेट्स की पुलिस फोर्स आज भी उसी 1861 कॉलोनियल एरा से गवर्न करी जा रही है। नॉट टू फॉरगेट कि इन्हीं लॉज से ब्रिटिशर्स ने कई फ्रीडम फाइटर्स को कैद करके रखा था। आज भी अगर कहीं कुछ क्राइम होता है तो आम जनता पुलिस में कंप्लेन कराना नहीं चाहती, क्योंकि इस इंस्टीट्यूशन की रिस्पेक्ट इसी एक्ट की वजह से कम हुई है। हर स्टेट के अपने दायरे हैं और उस दायरे के अंदर ही पुलिस को काम करना पड़ता है। इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि हर स्टेट्स के दायरे, हर स्टेट के लॉज अलग हैं और ये काफ़ी हद तक एक दूसरे से कन्फ्लिक्टिंग है, जिसकी वजह से आम जनता को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ती है। मिडिवल टाइम से ही ये एक डिसेंट्रलाइज्ड इंस्टीट्यूशन रहा है बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले पुलिस जागीरदारों और ज़मींदारों के लिए एक्सप्लॉयटेशन का टूल रहा करता था, लेकिन आज के समय में ये रिच एंड पावरफुल लोगों के लिए एक बड़ा टूल है। 1861 में ब्रिटिशर्स ने पुलिस पर कंट्रोल इंक्रीज करने के लिए एक एक्ट लेकर आई, जिसे कहा जाता है इंडियन पुलिस एक्ट। इस एक्ट के तहत पुलिस एक highly militaristic and powerful institution बन गई। 1917 में इंडियन पुलिस सर्विस इंट्रोड्यूस किया गया ताकि इसे एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया जा सके। आज़ादी के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के स्ट्रक्चर के तहत भारत का संविधान बना और एक फेडरल सिस्टम को अडॉप्ट किया गया देश को गवर्न करने के लिए। 1951 में पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर को स्टेट सब्जेक्ट बना दिया गया, लेकिन इसके बावजूद पुलिस 1861 पुलिस एक्ट के अकॉर्डिंग ही फंक्शन करती रही। इन सब के अलावा स्टेट पुलिस एक्ट के फ्लॉज को बाईपास करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ इंस्टीट्यूशंस एस्टैब्लिश किए हैं, जैसे कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, लेकिन ये इंस्टीट्यूशंस भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। इंडियन पुलिस सिस्टम पर lack of professionalism, abuse of power, siding with local authorities and criminals और lack of citizen friendly attitude होने का भी आरोप लगता आया है, क्योंकि 1861 एक्ट ने किसी भी एंगल से स्टेट पुलिस की अकाउंटेबिलिटी पर फोकस नहीं किया है। On top of that Bharat के 18 राज्यों ने अपने respective state police acts pass कर रखे हैं। ये एक्ट्स ना ही सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस के खिलाफ जाते हैं, बल्कि पुलिस रिफॉर्म्स के किसी भी स्कोप को रिस्ट्रिक्ट करते हैं। जैसा कि पहले भी मेंशन किया गया है, लोकल पॉलिटिशियंस और इन्फ्लुएंशियल लोगों को सर्व करने के लिए लेजिस्लेटिव कवर के जरिए गलत को सही ठहराने की कोशिश करी गई है। Other issues include lack of autonomy, जिसकी वजह से पुलिस खुद के बल पर डिसीजंस एंड एक्शंस लेने में असमर्थ दिखाई देती है। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है section 19 of Delhi police act, जो कि कमिश्नर के पावर्स को डिफाइन करता है, लेकिन अकाउंटेबिलिटी एंड ऑटोनॉमी के मूल मुद्दे पर खामोश रहती है। इसी वजह से जुडिशरी और आम लोगों के बीच पुलिस अपनी क्रेडिबिलिटी खोती जा रही है। इसके अलावा लेस ऑटोनॉमी की वजह से लैक ऑफ फंड्स एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एज ऑफ टुडे इंडिया में करीब पाँच लाख अनफिल्ड पोजीशंस हैं। जाहिर सी बात है, जब फंड्स ही नहीं होंगे तो पाँच लाख पर्सनल्स की सैलरी और एक्सपेंडिचर कौन मैनेज करेगा। सिर्फ इतना ही नहीं, एक एवरेज पुलिसमैन इंडिया में चौदह घंटे की ड्यूटी करता है। ऐसे में उसकी फिजिकल और मेंटल हेल्थ पर क्या असर पड़ेगा, इसका हम सिर्फ अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। Comptroller and auditor general of India की रिपोर्ट के हिसाब से there are major shortcomings in weaponry as well. States के पास अनलिमिटेड पावर है पुलिस पर्सनल्स और सीनियर ऑफिसर्स के ट्रांसफ़र और सस्पेंशन को लेकर। अगर आपको याद हो तो कुछ समय पहले वेस्ट बंगाल में एक सीनियर आईपीएस ऑफिसर के ट्रांसफ़र को लेकर ऐसा ही एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी उठा था।
स्टेट के पास इसी अनलिमिटेड पावर्स की वजह से अक्सर आईपीएस अधिकारी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर्स को इग्नोर कर देती है, जिसकी वजह से पुलिस को अक्सर लोकल लीडर्स की प्राइवेट आर्मी भी कहा जाता है। ऐसे कारणों की वजह से सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के बीच अक्सर टसल देखने को मिलता है। To overcome these barriers central government इस्तेमाल करती है सीबीआई और एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को। अंत में लेकिन इसका खामियाजा हमेशा आम जनता को ही भुगतना पड़ता है। इस टसल को कॉम्बैट करने के लिए judiciary one nation one police को आगे बढ़ाने की कोशिश करती आई है। 1989 में डीजीपी प्रकाश सिंह और डीजीपी एनके सिंह की गुजारिश के बाद सुप्रीम कोर्ट ने रिबेरो कमेटी, पद्मनाभैया कमेटी और सोली सोरबजी कमेटी का गठन किया। ये कमेटीज़ 2006 में एक ड्राफ्ट लेकर आई जो कि एक मॉडल पुलिस बिल था। बिल का मेजर पर्पस ही था 1861 एक्ट को रिप्लेस करना। DGP Prakash Singh Badal versus Union of India case में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को to comply with seven binding directions ताकि पुलिस रिफॉर्म्स की शुरुआत करी जा सके। लेकिन ना तो सेंटर और ना ही स्टेट्स ने कोशिश करी इन डायरेक्शंस को इम्प्लीमेंट करने की। सेंटर एटलीस्ट आर्टिकल 252 का इस्तेमाल करके उन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में रिफॉर्म की कोशिश कर सकती थी जिसमें बीजेपी का रूल था। आपको बता दें कि according to article 252 parliament state subjects को लेकर कानून बना सकती है अगर दो या उससे ज़्यादा स्टेट्स अपनी सहमति दे तो। अंत में बात वही अटकती है, one nation one police concept अच्छा है, लेकिन जब तक पॉलिटिकल पार्टीज खुद से फर्म डिसीजंस नहीं लेंगी तब तक ये सिर्फ एक सपना ही रहेगा। इसी के साथ हमारा आज का सेशन एंड होता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन पसंद आया होगा। comment करके हमें ज़रूर बताइएगा। लाइक करें, SHARE करें, SUBSCRIBE करें और हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट इशू को डिस्कस करने। Thank you very much.